विलोब्रुक नामक शांत शहर में एक लड़का था जिसका नाम बेन था, जिसे नई जगहों की खोज करना बहुत पसंद था। एक दिन जब वह पुराने ओक के पेड़ के पास खेल रहा था तो उसे जमीन में कुछ चमकता हुआ दिखा। उसने झुककर उसे निकाला। यह एक अजीब चांदी का कंपास था, लेकिन यह कोई साधारण कंपास था। लेकिन यह कोई साधारण कंपास नहीं था। इसकी सुई उत्तर की ओर नहीं बल्कि इधर उधर घूमने के बाद सीधे जंगल की ओर इशारा कर रही थी। बेन के मन में उत्सुकता जाग उठी। उसने पहले भी जंगल की खोज की थी, लेकिन कभी ऐसे कंपास के साथ नहीं जिसने अपनी मर्जी से रास्ता दिखाया हो। शायद यह किसी खजाने की ओर ले जा रहा है, उसने सोचा और जल्दी से अपना बैग उठाया। उसने कुछ खाने का सामान रखा और कंपास की दिशा में चल पड़ा। जैसे जैसे बेन जंगल के भीतर जाता गया, पेड़ ऊंचे और घने होते गए। वह जल्द ही जंगल के एक ऐसे हिस्से में पहुंच गया जहां वह पहले कभी नहीं गया था। वहां की हवा कुछ जादुई लग रही थी। घंटों तक चलने के बाद बेन एक खुली जगह पर पहुंचा। बीच में एक विशाल पत्थर का द्वार खड़ा था जिस पर चमकदार बेलें लिपटी हुई थीं। कंपास ने सीधे उस द्वार की ओर इशारा किया। बेन कुछ देर के लिए रुका, लेकिन उसकी जिज्ञासा ने उसे आगे बढ़ने के लिए मजबूर किया। जैसे ही उसने द्वार पार किया, एक गर्म हवा का झोंका उसके पास से गुजरा और चारों ओर की दुनिया बदल गई। अब बेन जंगल में नहीं था, वह एक हरे भरे मैदान में था जहां फूल हीरे की तरह चमक रहे थे और आसमान गुलाबी था जिसमें तैरते हुए धीरे धीरे हवा में झूल रहे थे। वाह, बेन ने धीरे से कहा, आंखों में चमक लिए। तभी उसके पैरों के पास एक छोटा सा प्राणी आकर खड़ा हो गया। वह खरगोश जैसा दिखता था, लेकिन उसकी सुनहरी फर और पंख थे। स्वागत है यात्री, वह चहकते हुए बोला। एवरड्रीम की भूमि में आपका स्वागत है। मैं लूमा हूं, आपका मार्गदर्शक। बेन अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर पा रहा था। क्या यह जगह असली है? उसने चकित होकर पूछा। बिल्कुल असली, लूमा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। बहुत कम लोग इस गुप्त द्वार को ढूंढ पाते हैं, लेकिन अब जब तुम यहाँ हो तो तुम्हारा रोमांच शुरू होता है। लूमा ने समझाया कि एवरड्रीम एक जादुई दुनिया थी और बेन को मिला कंपास एक विशेष कुंजी था। यह तुम्हें वहीं ले जाता है जहां तुम्हारी सबसे ज्यादा जरूरत होती है, न कि जहां तुम जाना चाहते हो। तभी कंपास फिर से घूमने लगा और दूर चमकते हुए पहाड़ की ओर इशारा करने लगा। लूमा ने उत्साहित होकर कहा, लगता है तुम्हारा पहला मिशन शुरू हो गया है। बेन का दिल रोमांच से भर गया। उसने हमेशा एक अद्भुत साहसिक यात्रा का सपना देखा था और अब वह एक ऐसी दुनिया में था जो उसकी कल्पनाओं से भी परे थी। लूमा के साथ वह पहाड़ की ओर चल पड़ा, इस बात के लिए तैयार कि एवरड्रीम की इस जादुई दुनिया में उसे कौन कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। चलते चलते बेन को एहसास हुआ कि यह तो सिर्फ शुरुआत है, एक ऐसी यात्रा की जिसमें जादू, रहस्य और अंतहीन रोमांच छिपे हुए हैं।